कुछ घटनाएँ ऐसी होती है जो आपके दिल को दहला देने वाली होती है। ऐसी ही घटना आई सीरिया और टर्की से, जहाँ पे भूकंप के तीन झटके महसूस किए गए। रिएक्टर स्केल पे इन भूकंप के झटकों की जो तीव्रता थी वो सात पॉइंट आठ, सात पॉइंट छः और छः मापी गई। ये झटके करीबन सुबह चार बजे, दस बजे और तीन बजे के लगभग आए। ये झटके सुबह आने की वजह से वहाँ पे ज़्यादातर लोग अपने घरों में थे, तो इसकी वजह से जो मरने वालों की संख्या है वो बहुत ज़्यादा आंकी जा रही है। बताया ऐसा जा रहा है कि पाँच हज़ार लोग उसी वक्त ख़त्म हो। वैसे तो टर्की बहुत खूबसूरत देशों में आता है, लेकिन इन भूकंप के झटकों के बाद वहाँ पे बर्बादी का मंजर छाया हुआ है। इसके बाद सरकार की तरफ से तीन महीने के लिए इमरजेंसी घोषित कर दी गई। वहाँ पे सरकारी दफ्तर, स्कूल, कॉलेज वगैरह बंद कर दिया गया। इन भूकंप के झटकों के बाद सत्तर देशों के करीबन सोलह हज़ार लोग वहाँ पे रेस्क्यू के लिए पहुँचे। भारत भी शुरुआती देशों में था। भारत की तरफ से वहाँ पे एरोप्लेन, मेडिकल किट और जो बाकी जो भी सुविधा है वहाँ पे भेजी गई। एनडीआरएफ की सेना भी वहाँ पे पहुँची। बताया ऐसा जा रहा है कि जब तक ये रेस्क्यू ऑपरेशन ख़त्म हो जाएगा, वहाँ पे मरने वालों की संख्या बीस हज़ार से भी ज़्यादा होगी। वहाँ पे जो लोग ज़िंदा है वो खैर मना रहे हैं और जिनके अपने चले गए वो मायूस हैं। इन भूकंप के झटकों की वजह से वहाँ पे जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जो अफेक्टेड लोगों की संख्या बताई जा रही है वो ढाई करोड़ से ज़्यादा बताई जा रही है। अपन यही एक दुआ कर सकते हैं कि वहाँ पे जितने भी लोग रह रहे हैं, जो भी लोग रह रहे हैं, वो सेफ रहें।